तो दोस्तों इस वीडियो में स्पेसिफिकली हम एक सेक्टर के बारे में बात करने वाले हैं और डेफिनेटली देखिए इस सेक्टर में रिवाइवल हमको आता हुआ देखने को मिल रहा है और निकट भविष्य में भी ये ग्रोथ जारी रह सकती है। क्या ट्रिगर है, क्या रीज़न है, वो आपके साथ साझा करूँगा और साथ ही साथ इस सेक्टर की सेवन कंपनीज आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ जहाँ पर डेफिनेटली अच्छे रिटर्न बनने की पूरी पूरी उम्मीद है। और ये जो सात कंपनीज़ हैं फंडामेंटली अच्छी कंपनीज़ हैं, ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनीज़ हैं, वर्चुअली डेट फ्री कंपनीज़ हैं। साथ ही साथ देखिए वैल्यूएशन वाइज भी काफ़ी अट्रैक्टिव नज़र आ रही हैं। तो ये कौन से स्टॉक्स हैं, क्या रीजंस हैं, सभी चीज़ डिस्कस करेंगे, बने रहिए वीडियो के साथ। तो ये जो सेक्टर है जिसकी बात मैं कर रहा हूँ दोस्तों, देखिए ये है ऑटो सेक्टर। ऑटो सेक्टर में रिवाइवल के संकेत हमको देखने को मिल रहे हैं। जो ऑटो सेल्स के नंबर आ रहे हैं लगातार अच्छे आ रहे हैं और नवंबर की बात करें तो हाईएस्ट एवर सेल्स हमको देखने को मिली है in the history of automobile industry in India. पिछले तीन साल जो थे वो कोविड की बलि भेंट चढ़ गए थे, डिमांड बिल्कुल नहीं थी, यहाँ पर लॉकडाउन था, तो सबसे ज़्यादा जो इंडस्ट्री हिट हुई थी वो डेफिनेटली यहाँ पर ऑटो सेक्टर हमको होता हुआ देखने को मिला था। ऊपर से जो रशिया यूक्रेन का इशू हुआ उसके बाद तो सप्लाई साइड इश्यूज भी हमको देखने को मिले, जिसकी वजह से यहाँ पर सब कुछ यहाँ पर जो है एक तरह से ठप पड़ चुका था। लेकिन अब यहाँ पर वापस देखिए गजब की डिमांड आ रही है, हाईएस्ट एवर सेल्स देखने को मिल रही है, तो यहाँ पर पूरा सेक्टर रिवाइव कर रहा है। और इस सेक्टर की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आगे आने वाले समय में अगर बात की जाए, यानी कि 2023 की बात की जाए, तो ऑटो सेल्स एक्सपेक्टेशन भी यहाँ पर अच्छी बताई जा रही है कि 2023 में भी यहाँ पर ग्रोथ बनी रह सकती है, क्योंकि डिमांड काफ़ी अच्छी है और यहाँ पर जो हमारी डोमेस्टिक इकोनॉमी है वो काफ़ी अच्छा कर रही है। तो इसकी वजह से ये जो सेक्टर है पूरा यहाँ पर अच्छा कर सकता है। मैं यहाँ पर आपको नहीं सलाह दूँगा कि आप ओ ई एम्स के साथ जाइए, यानी कि टाटा मोटर्स, मारुति, महिंद्रा, ठीक है, इन कंपनीज़ या हुंडई तो है नहीं लिस्टेड, इन कंपनीज़ के साथ जाइए। मुझे लगता है कि आपको इस सेक्टर को प्ले करना है तो ऑटो एंसिलरी के थ्रू आप कर सकते हैं, क्योंकि देखिए आज टाटा मोटर चल रहा है, क्या पता कल को ना चले, फिर कभी हुंडई चल जाएगा, कभी मारुति अच्छी गाड़ियाँ ले आए तो वो चल जाएगा, कभी महिंद्रा चल रहा है कभी ना चले, तो यहाँ पर थोड़ी सी ये वेरिएशन रहती है। लेकिन ऑटो एंसिलरी में क्या है, ये तो भैया टाटा को भी सप्लाई कर रहे हैं, महिंद्रा को भी सप्लाई कर रहे हैं, मारुति को भी सप्लाई कर रहे हैं, हुंडई को भी सप्लाई कर रहे हैं, कमर्शियल व्हीकल में अशोक लीलैंड को भी सप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पर एस एम एल को भी सप्लाई कर रहे हैं, डायमलर को भी सप्लाई कर रहे हैं, सभी को सप्लाई कर रहे हैं। तो यहाँ पर इनका जो रेवेन्यू स्ट्रीम है वो डाइवर्सिफाइड है और थोड़ा सा यहाँ पर मार्जिन्स में सिक्लिकलिटी मेरे हिसाब से यहाँ पर कम रहती है। तो ऑटो एंसिलरी को डेफिनेटली प्ले किया जा सकता है। और ऑटो एंसिलरी की बात की जाए तो यहाँ पर वैल्यूएशन भी अच्छे नज़र आ रहे हैं। तो जो पहली कंपनी है वो है टेलब्रोस ऑटोमोटिव। इसके बारे में डिटेल डिस्कशन हम ऑलरेडी कर चुके हैं। 600 करोड़ का, साढ़े छः सौ करोड़ का मार्केट कैप है। डेट की बात की जाए तो वर्चुअली डेट फ्री कंपनी है, positive cash flow company generate कर रही है, रिटर्न रेशोज अच्छे हैं। स्टॉक का पी अगर आप देखें तो इंडस्ट्री के पी से काफ़ी कम है। ऑर्डर बुक इस कंपनी की अच्छी है, गैस्केट डिवीजन में डोमेस्टिक मार्केट लीडर है। तो ये कंपनी का सबसे अच्छी देखिए एक तो एक और इशू यहाँ पर क्या है कि अभी एक्सपोर्ट इश्यूज काफ़ी हो रहे हैं, because नॉर्थ अमेरिका, यूरोप, यूएसए में रिसेशन की संभावनाएँ बनती हुई नज़र आ रही है, तो वहाँ पर डिमांड नहीं है। तो एक्सपोर्ट साइड इश्यूज़ हैं, लेकिन ये जितनी भी कंपनीज मैं आपको बता रहा हूँ इनका डोमेस्टिक एक्सपोजर काफ़ी अच्छा है। तो अगर टेलब्रोस की बात करें तो 70% यहाँ पर इसका डोमेस्टिक एक्सपोजर है, जो कि एक अच्छी चीज़ है, जो कि हमारी जो इंटरनल इकोनॉमी है वो काफ़ी अच्छा कर रही है और यहाँ पर जिन जो जिनका डोमेस्टिक एक्सपोजर ज़्यादा है वो कंपनीज यहाँ पर अच्छा करती हुई नज़र आ सकती है। तो यह पहली कंपनी। टेक्निकली बात करें तो आप देखिएगा काफ़ी टाइम से स्टॉक जो है यहाँ पर कंसोलिडेट करता हुआ आपको देखने को मिल रहा है। एक काइंड ऑफ यहाँ पर जो है ट्रायंगल पैटर्न बन रहा है, यहाँ पर स्क्वीज हमको होता हुआ देखने को मिल रहा है स्टॉक। इससे लंबे कंसोलिडेशन में वॉल्यूम के संकेत हैं बीच-बीच में, तो अक्यूमुलेशन यहाँ पर जारी है। तो यहाँ पर इस स्टॉक को करंट मार्केट प्राइस पर बाय किया जा सकता है। 600 करोड़ का मार्केट कैप है, हो सकता है 1000 करोड़ का मार्केट कैप भी यहाँ पर हो जाए क्योंकि ऑर्डर बुक अच्छी है। तो आप इसको बाय कर सकते हैं, अपने रिस्क एपेटाइट को समझते हुए आप यहाँ पर अपनी पोजीशन एलोकेशन यहाँ पर बना सकते हैं। नेक्स्ट कंपनी है दोस्तों देखिए लूमैक्स ऑटो टेक्नोलॉजीज, ये भी काफ़ी अच्छी कंपनी है, मात्र 1700 करोड़ का मार्केट कैप है। स्टॉक का पी इंडस्ट्री के पी से कम नज़र आता है और ये भी वर्चुअली डेट फ्री कंपनी है, positive cash flow company generate कर रही है और मार्केट लीडर है देखिए गियर शिफ्टर्स में विद 70% मार्केट शेयर और मेजोरिटी जो रेवेन्यू है इसका वो डोमेस्टिक डोमेस्टिकली आ रहा है। और इसकी मैं क्लाइंट लिस्ट की बात करूँ तो मतलब जो नाम आप नहीं जानते ना वो भी इनके क्लाइंट लिस्ट में शामिल है। तो बहुत गजब का क्लाइंट बेस, बेस है, एक ज़बरदस्त यहाँ पर मैनेजमेंट है, D K Jain group basically group की कंपनी है। तो और लूमैक्स ऑटोटेक को भी आप ज़रूर यहाँ पर कंसिडर कर सकते हैं। डिफेंस हो गया, रेलवे, मतलब सब जगह यहाँ पर इनके कस्टमर देखने को मिलते हैं। और देखिए एक 2018 से लेकर आप देखें तो एक स्टॉक ने यहाँ पर टॉप बनाया था, उसके बाद स्टॉक में गिरावट हुई, फिर यहाँ पर अप ट्रेंड में आया स्टॉक और 2018 का जो रेजिस्टेंस था उसका ब्रेकआउट में होता हुआ देखने को मिला, गजब का ब्रेकआउट हुआ है। आप देखिए विद वॉल्यूम यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ। अभी स्टॉक रिट्रेस कर रहा है, थोड़ा रिट्रेस कर रहा है स्टॉक, यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है, यहाँ से थोड़ा और रिट्रेस हो सकता है, मान लीजिए 220 के आसपास आएगा, उसके बाद फिर से स्टॉक ऊपर जाने की पूरी पूरी संभावनाएँ यहाँ पर बन रही है। तो ये हो गया दोस्तों दूसरा स्टॉक। उसके बाद तीसरा स्टॉक है जी एन एस एक्सेल की बात की जाए तो 1400 करोड़ का मार्केट कैप है, 15 के पी पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है, इंडस्ट्री के पी से काफ़ी अच्छा है, वर्चुअली डेट फ्री कंपनी है, ये भी जो पॉजिटिव कैश फ्लो अच्छा जनरेट कर रही है, रिटर्न रेशोज इस कंपनी के काफ़ी अच्छे हैं। और जी एन एक्सेल की बात की जाए तो यहाँ पर जी एन एक्सेल का जो एक्सपोर्ट है वो थोड़ा ज़्यादा है, इसका डोमेस्टिक एक्सपोजर थोड़ा कम है, लेकिन यहाँ पर जो है ये कंपनी, इसका जो अगर मैं प्रोडक्ट की बात बताऊँ तो देखिए यहाँ पर जो इसके प्रोडक्ट्स हैं वो काफ़ी अच्छे हैं। अगर आ, मैं स्पिंडल्स की बात करूँ तो यहाँ पर इसका आई थिंक 20 से 25% का मार्केट शेयर है। शाफ्ट में भी आई थिंक 30% के आसपास मार्केट शेयर है। रियर एक्सेल में यहाँ पर पैंतीस परसेंट के आसपास मार्केट शेयर है।
तो यहाँ पर इसके काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स में अच्छा खासा इसके लीडरशिप देखने को मिलती है और जो है कंपनी का मैनेजमेंट भी अच्छा है, बहुत लॉन्ग टर्म क्लाइंट रिलेशनशिप अपने कस्टमर्स के साथ इसका हमको देखने को मिलता है। तो ये भी अट्रैक्टिवली वैल्यूड है। पैग देखिए पॉइंट सिक्स टू के रेशो के आसपास देखने को मिल रहा है। और साथ ही साथ यहाँ पर अच्छी चीज़ एक और है कि देखिए यहाँ पर प्रमोटर्स जी एन एक्सएल में प्रमोटर्स लगातार अपनी हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं। आप देखिए कि 19 दिसंबर को भी यहाँ पर प्रमोटर ग्रुप ने बाइंग करी है, 15 को, 13 दिसंबर, 11 नवंबर, लगातार लगातार यहाँ पर प्रमोटर्स इस कंपनी में बाय कर रहे हैं। तो जी एन एक्सएल भी अच्छी नज़र आ रही है, हालांकि इसका एक्सपोर्ट एक्सपोजर थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन मेरे ख्याल से वैल्यूएशन वाइज देखा जाए तो उस फ्रंट पे अच्छी नज़र आ रही है। एक अच्छा खासा यहाँ पर जो है बेस बना, उसके बाद ऊपर गया स्टॉक, फिर थोड़ा रिट्रेस हुआ, फिर अभी कंसोलिडेट कर रहा है, तो यहाँ से ऊपर जा सकता है। 50 और 200 डे मूविंग एवरेज के ऊपर स्टॉक ये ट्रेड कर रहा है, तो इसको भी आप करंट मार्केट प्राइस पर बाय कर सकते हैं। वॉल्यूम के संकेत देखिए, अच्छे वॉल्यूम है, वॉल्यूम ऊपर गया जब वॉल्यूम अच्छे थे, जब स्टॉक कंसोलिडेट करा तो वॉल्यूम खत्म हो गए, तो यहाँ पर वीक हैंड्स निकल गए होंगे, यहाँ से फ्रेश रैली की शुरुआत हो सकती है। नेक्स्ट दोस्तों महिंद्रा सी आई ऑटोमोटिव लिमिटेड। अब इसका जो मार्केट कैप है, हालांकि थोड़ा सा बड़ा मार्केट कैप है, लेकिन इसकी जो ऑर्डर बुक है ना वो काफ़ी अच्छी अभी नज़र आ रही है। स्टॉक का पी जो है यहाँ पर ऑलमोस्ट इंडस्ट्री के पी के आसपास नज़र आ रहा है। और डेट की बात की जाए तो ये virtually debt free company, promoter holding यहाँ पर काफ़ी अच्छी नज़र आती है और कंपनी अच्छा खासा कैश फ्लो भी जनरेट कर रही है। अब यहाँ पर देखिए इस कंपनी का एक जो है यहाँ पर जो थोड़ा सा इशू मुझे नज़र आ रहा है वो ये है कि इसका जो आईसी वाला जो कंपोनेंट, जो यहाँ पर जो आईसी प्रोडक्ट से जो इसका रेवेन्यू आता है वो काफ़ी ज़्यादा आता है। आई थिंक थर्टी परसेंट यहाँ पर जो है इसका इंटरनल कंबशन जो इंजन्स हैं वो जो ये कंपनी प्रोडक्ट्स बनाती है वो आईसी इंजन्स में यूज़ होता है। और आईसी की बात की जाए तो यहाँ पर आगे आने वाला सम, समय जो है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का है। हालांकि इलेक्ट्रिक व्हीकल में भी इनका एक्सपोजर धीरे धीरे बढ़ रहा है, लेकिन अभी भी इनका जो है आईसी इंजन से ज़्यादा रेवेन्यू आ रहा है, तो वो एक ज़रूर यहाँ पर सेटबैक हो सकता है लॉन्ग टर्म में। लेकिन डेफिनेटली लॉन्ग टर्म की बात मैं यहाँ कर नहीं रहा हूँ, तो शॉर्ट टर्म की बात करें तो शॉर्ट टर्म में अच्छा नज़र आ रहा है। और टेक्निकली मैं बात करूँ, टेक्निकली देखिए आप एक लॉन्ग टर्म रेजिस्टेंस का देखिए 2015 में एक ये इसका रेजिस्टेंस बना था, उसके बाद 2019 के आसपास बना, उसके बाद 2022 में बना, उसके बाद 2023 में यहाँ पर एक रेजिस्टेंस बना, उसके बाद रिट्रेस किया है। लेकिन फाइनली आप देखिए कि यहाँ पर एक लॉन्ग टर्म, एक मतलब कई सालों का रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है विद वॉल्यूम। और यहाँ पर देखिए वीकली क्लोजिंग भी अच्छी हुई है, इस वाले रेजिस्टेंस के ऊपर यहाँ पर क्लोजिंग हुई थी। अब यहाँ पर इस वीक की शुरुआत हो चुकी है, मुझे लग रहा है इस वीक में भी ये थोड़ा यहाँ पर कंसोलिडेट कर सकता है, लेकिन उसके बाद यहाँ पर एक ज़बरदस्त तेज़ी आ सकती है महिंद्रा सी आई ऑटोमोटिव्स में, तो इसको भी आप कंसिडर कर सकते हैं। उसके बाद है गैब्रियल इंडिया। देखिए गैब्रियल इंडिया की बात की जाए तो यहाँ पर ये जो डोमेस्टिक इसका एक्सपोजर है वो 95% के आसपास है। जी हाँ, तो यहाँ पर ज़्यादा एक्सपोर्ट नहीं करती है कंपनी, मात्र 4% 5% के आसपास इसका एक्सपोर्ट है, लेकिन 95% इसका जो रेवेन्यू आ रहा है वो डोमेस्टिक मार्केट से आ रहा है और हमारी इंडिया की मार्केट अभी यहाँ पर काफ़ी मजबूत है। मार्केट कैप सत्ताईस सौ करोड़ का है, स्टॉक का पी बाईस के आसपास है, इंडस्ट्री के पी के आसपास है, आ, लेकिन डेट फ्री कंपनी यहाँ पर नज़र आ रही है। और यहाँ पर देखिए शॉक अब्जॉर्बर्स की बात की जाए तो ये मार्केट लीडर है और भी कई सारे प्रोडक्ट्स बनाती है जिसमें अच्छा खासा इसने पकड़ बना रखी है। तो डेट फ्री कंपनी है, रिटर्न रेशोज अच्छे हैं, इस कंपनी को भी आप डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। पॉजिटिव कैश यहाँ पर कंपनी जनरेट कर रही है। टेक्निकली बात करें तो आप देखिए यहाँ पर टेक्निकली ये भी काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है क्योंकि इसका जो एक मल्टी ईयर रेजिस्टेंस था वो अभी यहाँ पर ब्रेक हुआ है। देखिए यहाँ पर 2017 में एक टॉप यहाँ पर करीब बना था, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर एक रेजिस्टेंस बना, उसके बाद यहाँ रेजिस्टेंस बना। अभी यहाँ पर जो ये स्टॉक है ऊपर जा रहा है, उसके बाद थोड़ा सा रिट्रेस हुआ है, फिर से ऊपर जा रहा है, नीचे वॉल्यूम आप देख सकते हैं। तो इस पूरे सेक्टर में, इस पूरे सेगमेंट में वॉल्यूम बिल्डअप होता हुआ नज़र आ रहा है। तो यहाँ पर आप इसको भी करंट मार्केट प्राइस पे कंसिडर कर सकते हैं। गैब्रियल इंडिया को वैल्यूएशंस भी यहाँ पर ठीक ठाक नज़र आते हैं। नेक्स्ट देखिए ऑटोमोटिव एक्सल, ये भी एक्सल की बात की जाए तो लार्जेस्ट इंडिपेंडेंट एक्सल मैन्युफैक्चरर है ये and the second largest brake manufacturer in India. Almost debt free company है, तीन हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। स्टॉक का पी थोड़ा सा महंगा है लेकिन डेफिनेटली यहाँ पर रेवेन्यू विजिबिलिटी अभी नज़र आ रही है क्योंकि कमर्शियल व्हीकल, पैसेंजर व्हीकल्स जो सेगमेंट है वहाँ पर रिकवरी आती हुई नज़र आ रही है और ये ज़्यादातर जो है अपना इसका रेवेन्यू सीवी से आ रहा है और पीवी से आ रहा है। तो वहाँ पर जैसे जैसे इंफ्रा एक्टिविटीज़ बढ़ेंगी इस कंपनी के प्रोडक्ट्स हमको बढ़ते हुए देखने को मिल सकते हैं और ईवी में भी इनका भी धीरे धीरे एक्सपोजर आ रहा है। अब बात की जाए टेक्निकली तो टेक्निकली भी बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। आप देखिए 2018 में एक टॉप यहाँ पर बना था, वो रेजिस्टेंस था इसका अच्छा खासा, फिर पूरा यहाँ पर ये पूरी जर्नी देखिए राउंडिंग बॉटम की जर्नी थी। उसके बाद स्टॉक अब यहाँ पर ऊपर कंसोलिडेट कर रहा है की मूविंग एवरेजेस के ऊपर। आप देखिए की मूविंग एवरेजेस के ऊपर ट्रेड कर रहा है स्टॉक, यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है, वॉल्यूम बिल्कुल ड्राइड अप हो चुके हैं। तो यहाँ पर वॉल्यूम आने के बाद एक फ्रेश रैली की संभावना बन रही है, तो इसको भी आप सीएमपी पे कंसिडर कर सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पर S J S enterprises, debt free company है, चौदह सौ पंद्रह सौ करोड़ का मार्केट कैप है, स्टॉक का पी बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है, पच्चीस परसेंट ग्रोथ यहाँ पर एक्सपेक्टेड है, मैनेजमेंट ने बताया है, बार बार बोल रहे हैं कि पच्चीस परसेंट ग्रोथ हम यहाँ पर आराम से यहाँ पर आ, ला सकते हैं, ठीक है। रिटर्न रेशोज कंपनी के काफ़ी अच्छे हैं और ये भी एक ऑटो कंपोनेंट्स कंपनी बनाती है, तो बेसिकली जो एस्थेटिक डिज़ाइंस हैं, सोल्यूशंस है, ये कंपनी प्रोवाइड करा रही है और यहाँ पर भी अच्छा खासा इसका जो पकड़ है वो डोमेस्टिक मार्केट में है। तो 85% रेवेन्यू इसका डोमेस्टिक मार्केट से आ रहा है और बाकी 12, 13, 14 परसेंट एक्सपोर्ट से आ रहा है। तो यहाँ पर कंज्यूमर ड्यूरेबल्स की बात करें या फिर commercial vehicle, passenger vehicle, two wheeler, three wheeler, सभी को ये डिज़ाइन सॉल्यूशंस, लोगोस वगैरह प्रोवाइड करा रहे हैं और डेट फ्री कंपनी है, काफ़ी अच्छी कंपनी नज़र आ रही है, ग्रोथ भी अच्छी आ सकती है, बाकी टेक्निकली भी अच्छी नज़र आ रही है क्योंकि एक यहाँ पर आप देखिए तो एक, एक अप ट्रेंड में स्टॉक आ चुका है, नीचे की साइड ये जो है इसका सपोर्ट बनता हुआ नज़र आ रहा है, इसको ये ब्रेक नहीं कर रहा है और यहाँ पर ट्रेड कर रहा है अभी। तो अगर ये देखिए एक अच्छा खासा इसका रेजिस्टेंस है, ये वाला जो रेजिस्टेंस है इसका वो है आईपीओ हाई। तो आईपीओ हाई जैसे ही ये ब्रेक करेगा, 554 का लेवल ब्रेक करेगा, फिर तेज़ी आ सकती है। अदरवाइज आप इस लेवल पे भी पोजीशन ले सकते हैं, तो आप इन ज़रूर कंसिडर कर सकते हैं। बाकी मेरी बात करें तो मैंने यहाँ पर देखिए जी एन ए एक्सेल में पोजीशन बनाई हुई है, गैब्रियल इंडिया में पोजीशन बनाई हुई है, एस जे एस एंटरप्राइजेज और टेलब्रोज ऑटोमोटिव्स, ये चार जो स्टॉक्स हैं इनमें मैंने ऑलरेडी पोजीशन बनाई हुई है। थोड़ा थोड़ा सभी में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है अमाउंट, ऐसा नहीं है एक ही में सारा ठोक दिया है। तो अगर दो स्टॉक भी अच्छे चल गए तो यहाँ पर वो रिकवरी हो जाएगी। बाकी स्टॉप लॉस आप लगा सकते हैं, लगाना चाहते हैं तो 15 से 20% का स्टॉप लॉस है जो आप लगाना चाहे तो लगा सकते हैं, छोटा लगाना चाहे तो आप अपनी रिस्क एपेटाइट के अनुसार वो स्टॉप लॉस भी कंसिडर कर सकते हैं। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आपका क्या ओपिनियन है इस सेगमेंट को लेकर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा है वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.